हेलो फ्रेंड्स, हर बार एक ही तरह के चिकन खाकर बोर हो गए तो चलिए बनाते हैं सिर्फ एक चम्मच ऑयल से सुपर टेस्टी chicken curry. एक खास ट्रिक के साथ। तो इसके लिए मैंने 500 ग्राम चिकन ली है, इसे मैंने अच्छे से साफ कर धुल लिया है। अब तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। अभी इसे हम साइड में रखते हैं और फटाफट से मसाले पीस लाते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे 10 से 15 लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच हरी मिर्च, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, 10 से 15 काली मिर्च के दाने, एक चम्मच के करीब खसखस या पोस्त जो भी आप कहते हो, एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, साथ ही दो टमाटर जिसे मैंने पीसेस में कट कर लिया है। थोड़े से खड़े गरम मसाला है जिसमें से दो इलायची, दो लौंग और एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का है। थोड़ा पानी डाल हम इसे बारीक पीस लाते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मसाले एकदम स्मूथ है, दरदरा हमें इसे बिल्कुल भी नहीं पीसना है, इस बात का आप ध्यान रखें। अभी मसालों को हम साइड में रखते हैं। अब हम एक भारी तले वाला बर्तन लेंगे। पतले तले का बर्तन हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो चिकन पकाते टाइम वो जल सकता है। अब हम चिकन को ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑयल। फ्रेंड्स एक चम्मच ऑयल से भी हम आज बहुत ही हेल्दी और टेस्टी चिकन बनाने जा रहे हैं, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे पीसी हुए मसाले, स्लाइस में कट किए हुए प्याज को। साथ ही हम ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले जैसे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इसमें तीखा कम होता है लेकिन कलर बहुत ही अच्छा आएगा। हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो इसे हाथों की मदद से भी मिक्स कर सकते हो, मैं यहाँ स्पैचुला से ही मिक्स कर रही हूँ। इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप दही। तो फ्रेंड्स चिकन आपने बहुत तरीके से बनाया होगा, बहुत बार बनाया होगा, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है, सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो दही, मसाले, प्याज और चिकन को हम वापस से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढककर 10 से 15 मिनट तक रेस्ट पर रख देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। तो फ्रेंड्स 15 मिनट लगभग हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं प्याज पहले से थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। नमक की वजह से प्याज ने पानी भी छोड़ दिया है।
इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं और चलते हैं हम गैस की तरफ़। तो अब हम कढ़ाई को गैस पर रखेंगे और बिना कुछ इसमें हमें ऐड किए हुए कढ़ाई को चढ़ा देंगे। फ्लेम को हम हाई रखेंगे और पाँच से सात मिनट तक ढककर इसे हम पकाएँगे। तो लगभग सात मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं चिकन से पानी रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है। इसे हम एक बार मिक्स कर लेते हैं और वापस से इसे हम ढककर दस मिनट तक मीडियम फ्लेम में अच्छे से पका लेंगे। इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस इसे ढककर छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है, वीडियो में कुछ भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। तो अब एक बार चेक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जैसे जैसे चिकन, प्याज और मसाले पकते जा रहे हैं, इन सबसे पानी रिलीज़ होता जा रहा है। इसे हम वापस से ढककर और पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले, चिकन और प्याज अच्छे से पक गए हैं और ये सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसे हम एक बार और मिक्स कर लेंगे और आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ आधे कप पानी ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ढककर इसे 10 मिनट तक और पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज से पहले आपने कई बार चिकन बनाया होगा, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखें। हर बार आप इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप देख सकते हैं लग चिकन हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिए के डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसका टेस्ट दुगुना बढ़ जाएगा। इसे हम मिक्स करने के बाद ढककर इसे हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि हरा धनिया का फ्लेवर चिकन में अच्छे से आ जाए। तो फ्रेंड्स, लीजिए तैयार है एक चम्मच ऑयल से बना सुपर टेस्टी चिकन। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी बहुत ही स्मूथ बना है, प्याज भी बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो बिना टेंशन लिए हुए आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, सभी को बहुत पसंद आने वाला है। फ्रेंड्स, रेसिपी थोड़ी भी यूजफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कर मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें। धन्यवाद अपना समय देने के लिए।